ट्रोलर्स के निसाने पर हैं दिनेस लाल यादो निरहुआ बाई जब वो चुनाव लड़ने जा रहे थे अखिलेश यादो के खिलाफ तब भी वो ट्रोलर्स के निसाने फेते और अब जब आमरपाली दूबे उन्हें आई सपोर्ट करने चुनाव के आखरी दोर में तो भी वो ट्रोलर के निशाने पर हैं अब वो ट्रोलर के निशाने पर इसलिए हैं कि अपनी पत्नी को तवज्जो न दे कर वो आमरपाली दूबे को ज़्यादा तवज्जो देते हैं जी हाँ आज कल ट्रोलर दिनेस लाल यादो निरहुआ को इस मामले को लेकर काफी ट्रोल कर लोगों का मानना है कि दिनेस लालियादो निरहुआ अपनी पत्नी की बज़ाय आमरपाली दूवे को वो तवज्जों देते हैं जो एक पती को अपनी पत्नी के लिए देनी चाहिए लोग यहां तक कह रहे हैं कि आज तक निरहुआ ने अपनी पत्नी को कभी मीडिया के सामने नहीं लाया मीडिया के सामने ना आने की सबसे बड़ी वजय दिनेश लालियाद और निरहुआ की समय समय पर रहने वाली गर्फरेंड है जी हां लोग कभी उनका नाम पाकी हेगडे और कभी आमरपाली दूबे से जोड़ देते हैं लेकिन ट्रोलर्स को हम ये जरूर कहना चाहेंगे कि अगर आप निरहुआ पर ये इंजाम लगा रहे हैं तो उनके कुछ इंट्रिव्यूज देख लीजिए जहां निरहुआ ने सा उनकी पत्नी कैमरे के सामने या मीडिया के सामने आएं लेकिन उनकी पत्नी ही हैं जो नहीं चाहती हैं कि वो अपने घर की जिम्यदारियों को छोड़ के कई चैनल पे मौझूद हैं उन्हें देख लीजिए और